नमस्कार दोस्तों, मैं Seema Singh SM cooking channel oiv में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, आज हम Butter paneer masala बनाने वाले हैं, जो कि काफ़ी स्वादिष्ट सब्जी होती है। अधिकतर हम रेस्टोरेंट ढाबा में जाते हैं तो पनीर की सब्जी अधिकतर हम
ऑर्डर करते हैं, जिनमें से एक Butter paneer masala recipe है, जो कि काफ़ी स्वादिष्ट होती है। तो दोस्तों, हम ढाबे का, रेस्टोरेंट का जो स्वाद है अपने घर पर भी ले सकते हैं। तो आज हम वही घर पर ही हम Butter paneer masala बनाने वाले हैं, बहुत ही इजी तरीके से, जो भी आपके घर में अवेलेबल मसाले हैं उन्हीं से। तो चलिए दोस्तों बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं टमाटर ले रही हूँ। आप देख सकते हैं मिक्सी जार में मैंने टमाटर डाल लिए हैं। मुझे कम लगा तो मैं एक और डाल रही हूँ। ये लगभग मैंने तीन टमाटर काट करके इसमें डाल लिए हैं। तीन से चार हरी मिर्च मैंने ली है और थोड़ी सी मैं कश्मीरी लाल मिर्च ले रही हूँ कलर के लिए। ये देखिए दोस्तों, अब इसको हम पीस लेते हैं। अब हम एक कटोरी लेंगे और उसमें हम कुछ मसालों को भिगो कर रख देंगे। मसालों को भिगो कर इसलिए रख रहे हैं हम, पहले हम ताज़ी मसाले हमारे यहाँ पे पीसे जाते थे तो उसका स्वाद ही बहुत अच्छा होता था, तो इसलिए हम ये भिगो दे रहे हैं, इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। देखिए दोस्तों, इसमें मैंने मिर्ची ली है, धनिया पाउडर लिया है, नमक लिया है, हल्दी पाउडर और गरम मसाला हम बाद में यूज़ करेंगे जब सब्ज़ी हमारी बनने के लिए तैयार हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, पानी डाल करके हम इसको मिक्स करके अलग रख देंगे। अब इसको हम मिक्स कर देते हैं अच्छे से। देखिए, इस मिक्सचर को हम, हम साइड में रख देते हैं और कढ़ाई को गैस पर हम चढ़ा लेते हैं। सबसे पहले डालेंगे हम इसमें हींग। ये देखिए, अब तेज पत्ता और कुछ खड़े मसाले, इलायची, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, ये सब डाल करके इसमें जीरा डालेंगे अब हम। ये देखिए दोस्तों, जीरा हमने डाल दिया, प्याज डाल दे रहे हैं। प्याज को हम हल्का गुलाबी होने तक भून लेंगे। ये देखिए, प्याज हमारी बस तैयार ही है, भून गई है। अब इसमें हम जो हमने टमाटर का पेस्ट बनाया था वो हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, इसको डाल देते हैं और अच्छी तरीके से हम इनको भून लेंगे जब तक तेल अलग ना हो जाए।
ये देखिए दोस्तों, हमारा टमाटर भी पक गया है अच्छे से। अब हम इसमें जो हमने मसाले घोल के रखे थे वो भी हम डाल देंगे इसमें और इनको भी हम अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल देते हैं ताकि हमारे मसाले नीचे से जले ना। ये देखिए दोस्तों, पानी डाल दिया है। अब इसको धीरे धीरे इसी तरह से चलाते हुए हम भून रहे हैं। मसालों को धीमी आंच पर ही भूनते रहेंगे। अब इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। ये देखिए दोस्तों, इसको डालकर भी हम अच्छे से भून लेंगे। ये हमने शुरू में इसलिए नहीं डाला था थोड़ा सा, क्योंकि मसाले तो अभी भी हमारे काफ़ी देर भुनने हैं भुनने हैं हमको, तो इसलिए अदरक लहसुन का पेस्ट लास्ट में डाल रहे हैं। इसकी एक अच्छी खुशबू आती है। कभी भी आप मसाला इस तरह भूनते हैं तो थोड़ा सा देर में आप अदरक लहसुन का पेस्ट डालिए, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो देखिए दोस्तों, इनको भी अच्छी तरीके से हमने भून लिया है। आप देख सकते हैं तेल मसाला ये अलग होने लग रहा है, अच्छे से भून गए हैं। अब इसमें हम काजू का पेस्ट डालेंगे। ये मैंने पंद्रह सोलह काजू लिए थे टुकड़े वाले, जिनको मैंने मिक्सी में पीस लिया है। ये देखिए, काजू का पेस्ट डालते ही ये थोड़ा चिपकने लगता है। तो दोस्तों तुरंत आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा तो फिर ये चिपकेगा नहीं, क्योंकि काजू जब भी आप मसाले में डालते हैं तो ये चिपकने लगता है। ये देखिए, इस तरीके से हम पानी डाल देते हैं और इसको अच्छे से भून लेंगे। जितना पानी आपको इसमें रखना है उतना अभी इसमें ऐड करके ग्रेवी को धीरे धीरे से पकने दीजिएगा। इधर हमने ये पनीर को ले लिया है काट करके, इसमें हम हल्दी, नमक, मिर्च डाल करके अच्छे से मिला देंगे। पनीर के ऊपर अच्छे से कोट कर देंगे इस मसाले को। इससे क्या होगा, हमारे पनीर में बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा और कलर आएगा और ये अंदर तक इसमें नमक मिर्ची थोड़ा थोड़ा चला जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब पैन को गैस पर रखेंगे। इसमें हमने थोड़ा सा तेल डाल लिया है। आप देख सकते हैं साइड में हमारी ग्रेवी भी पक रही है। अब देखिए हमने इसमें बटर डाल दिया है। तो हम जब बना रहे हैं Butter paneer masala तो बटर तो ज़्यादा जाएगा ही जाएगा इसमें। ये देखिए तेल हमने इसलिए डाला है ताकि हमारा बटर इसमें डालने के बाद जले ना। अब इसमें हम पनीर को फ्राई कर लेंगे। एक लेयर, हल्की सी लेयर आनी चाहिए पनीर पर हमारे।
उतना ही हमें भूनना है। कच्चा भी डाल सकते हैं आप इसमें पनीर, लेकिन कच्चा इसलिए नहीं हम डाल रहे हैं। कभी कभी क्या होता है, ग्रेवी में जाने के बाद पनीर टूटने लगता है तो इसलिए हम इसको बहुत हल्का सा फ्राई कर लेंगे ताकि हम जब ग्रेवी में पनीर को डालें तो पनीर हमारा टूटे ना। ये देखिए दोस्तों, पनीर को फ्राई करके रख लेते हैं। इधर हमारी ग्रेवी भी तैयार हो गई है, अब इसमें हम कसूरी मेथी डाल देंगे। कसूरी मेथी थोड़ी सी आप क्रश करके डालिएगा। बहुत अच्छी खुशबू हमारी ग्रेवी में आने लग रही है। अब इसमें हम सारा पनीर डाल देंगे। जिस बटर में हमने भूना था, उस बटर को भी इसी में डाल देंगे। आप देख सकते हैं सब्जी का कलर कितना सुंदर हो गया है दोस्तों, और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है हमारी सब्जी में से। अब इसमें हम गरम मसाला डाल रहे हैं दोस्तों, देख लीजिए। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जी हमारी तैयार है, इसको हम उतार लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, सब्जी बिल्कुल रेडी हो गई है। इसमें हम धनिया डाल देते हैं और अब हम सर्व करेंगे। देखिए, सर्विंग बोल हमने ले लिया है, इसमें हम सब्जी को डाल रहे हैं। ये देखिए, सब्जी हमारी कितनी क्रीमी एकदम से बनी है, काफ़ी स्वादिष्ट हमारी ये सब्जी बनी है और कलर भी इसका बहुत ही सुंदर आया है, आप देख सकते हैं दोस्तों। इसे हम थोड़ा सा गार्निश कर देते हैं धनिया डाल करके। ये देखिए दोस्तों, और आपके पास मलाई हो या फ्रेश क्रीम हो, उसको फेंट करके इस तरीके से आप सब्जी के ऊपर डालिएगा। देखिए, ये देखिए दोस्तों, लग रहा है ना देखने में एकदम जैसे आपने ढाबे से ऑर्डर किया हो, और खाने में भी वही स्वाद आपको मिलेगा। ये देखिए दोस्तों, कितनी सुंदर हमारी सब्जी लग रही है देखने में, और उतनी ही खाने में भी ये स्वादिष्ट है। तो दोस्तों, घर के मसालों से ही आप देखिए dhaba style खाना आप अपने घर में बना सकते हैं।
ज़्यादातर सभी चीज़ें हमारे घर में अवेलेबल होती हैं, उन्हीं से हम dhaba style खाने का स्वाद ले सकते हैं। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, ये बहुत अच्छी आपकी सब्ज़ी बनने वाली है Butter paneer masala. मैंने एक और रेसिपी भी आपके साथ में शेयर की थी, paneer masala recipe, वो भी इसी तरीके से हम हमने घर के मसालों से ही बनाई थी। काफ़ी टेस्टी वो सब्ज़ी हमारी बनी थी। इसको भी आप देख सकते हैं कितनी सुंदर ये हमारी सब्ज़ी देखने में लग रही है। बिल्कुल dhaba style बनाई है हमने और लुक भी बिल्कुल वैसे ही आया है, उतनी ही खाने में भी ये स्वादिष्ट है।
तो दोस्तों, आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा। आपको अगर अच्छी लगती है तो दोस्तों मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।